कि है श्रेंट वेलकम अंसगेंड बच्चो आज की इस वाले वीडियो में हम लोग एक्सरसाइज 9.1 का जो सेवन्थ नुमर वाला क्वेस्ट इसे सॉल्ब करेंगे यह हमारा लास्ट क्वेस्ट इस एक्सरसाइज का और जो मैंने प्रिवियस की वीडियो ना है न क्वेस्ट वन से 6 तक अगर आपने उनको मिस कर दिया उनको कोई भी वीडियो अगर आपने मिस किया है तो नीचे डिस्क्रिशन बॉक्स में मैं उन सभी का लिंक दे दूँगा वहां से जाकर करके आपने सारे डाउट्स क्लियर कर लेना यानिक उन वीडियो को भी देख सकते हो और ज यहाँ पर 6 रहते हैं? जरूर देखना जैसे देखो यहाँ पर हमारे पास एक basket बना हुआ है तो एक basket का मतलब कितना 100 fruit basket तो जैसे यहाँ पर रहीम के line में कितने पी बास्केट बने हैं 4 बने हुए है तो इसने उस season में मालो गर्मी का season था तो उस गर्मी के season में 4 basket नहीं बेचे हैं एक basket का मतलब 400 तो 4 basket का मतलब कितना होगा 400 इसका मतलब रहीम ने 400 basket बेचे हैं अब यहाँ पर 400 तो बनाने बने गनी बास्केट इसलिए क्या किया जाता है कि कम बनाया जाता है और उसको एक unit दे दिया जाता है कि scale दे दिया जाता है जैसे कि मैंने आपको ट्रेक्टर वाला मे नहीं बताया था, सेम उसी तरीके से, तो रहीम निया पर इसका मतब कितने बास्केट बेचे हैं, 400 बास्केट बेचे हैं, उसी तरीके से अगर आधा बना हुआ है, तो इसका मतब समझ जाओ कि 100 का आधा है ये, तो 100 का आधा कितना होता है, 50 होता है, तो इसका मतब क्या हुआ कि जो लखन पाल है उसने 100, 200, 300, 400, 500 और ये 50 यानि कि 550 बास्केट जो हैं वो लखन पाल ने उस टाइम सेल किये थे ठीक है तो ये प्लियर हो गया ये क्या दिया हुए हमको अब आज आते हैं अपन क्वेस्चन में इस क्वेस्चन में हमसे क्या कहा जा रहा है observe this pictograph and answer the following questions and इस pictograph को आपने देख लिया अब ये जो question दिये गया है इनका answer दीजिए तो पहला question क्या है कि which merchant sold the maximum number of baskets ऐसा कौन सा वैपारी ऐसा कौन सा मर्चेंट है जिसने सबसे ज़्यादा baskets बेचे हैं तो आपको गिनने की बिज़रोतनी है साब साब फोटो देखकर की समझ म आजाएगा कि ये जो martin वाला line है ना ये सबसे लंबा दीख रहा है इसका मतला martin ही वो merchant है जिसने सबसे ज़्यादा basket sold किये हैं तो यहाँ पर हमनों बता देंगे कि martin sold the maximum number of basket इसी तरीके देखो statement कभी भी रटना नहीं simple question से ही बना दो तो which के जगा में आप martin कर देना और merchant इसको हटा देना बस इसके जगा कर देना मार्चिंट और सभी मार्चिंट बोना हूँ मार्टिन तो मार्टिन sold the maximum number of basket और फिर ब्रैकेट में क्या करना ये भी बता देना कि उसने कितने बेचे हैं तो यहाँ पर देखो 1,2,3,4,5,6,7,8,9 है यानि कि 900 हो गया और आधा औ रहा है यहनि कि 50 तो 950 basket इस तरी किसे यहाँ पर पता देना लास्ट में तो यह हो जागा आपको पहले question का answer complete कुछ नहीं करना है बस आपको देखना और answer देना बहुती simple questions होते हैं फिक्टोग्राफ वाले दूसरा question देखो how many fruit basket were sold by Unward? Unward ने कितने baskets बेचे हैं तो देखो Unward 700 हो जाएगा 700 हो जाएगा तिहां पर अप्लिक होगे कि क्या है था question how many fruit basket were sold by Unward? तिहां पर अप्लिक देना कि 700 fruit baskets were sold by Unward थेक है बस यहां पर how many की जगह पर 700 कर देना कितना simple question था last question क्या बोला जा रहा है कि the merchants who have sold 600 और more number of baskets are planning to buy a go down for the next season can you name them? यानि कि ऐसे कुछ वैपारी यहां पर आपको मिलेंगे जिन्होंने 600 या उससे ज़्यादा क्या है baskets बेचे हैं तो वो क्या कर रहे है प्लान बना रहे है कि अगला जब गर्मी का season आएगा तो उस टेमें वो क्या करेंगे गोडाउन ले लेंगे ताकि उनको समान रखने में बहुत आसानी गोडाउन लेंगे जानते हो ना एक बड़ा सा कमरा रहता है यहां पर समान को रखा जाता है इसे फूरूट पर गर यह रखेंगे ताकि फूरूट क्या हो खराब ना हो जिसे घर में पैक करके रखो गयो जल्दी से खराब हो जाता है तो गोडाउन में 400 बेचा है लखनपाल का भी हमने गिना था 5 और आधा था यानिकि 550 बेचा है अनुवर का हमने देखा कि यह 700 है तो एक तो अनुवर हो गिया उसके बड़ मार्टिन भी जो था वो 950 बास्केट बेच चुका है यानि 600 से ज्यादा यह भी है तो मार्टिन भी क्या कर रहा है तो यहाँ पर देखते है रंजीत सी ने तो रंजीत सी का मुझे ज्यादा लग रहा है काउंट कर लेते हैं 1,2,3,4,5,6,7,8 यानि इसने भी 800 बास्केट बेचा है तो रंजीत सी भी क्या होगा प्लानिंग करेगा उनको डाउन लेने का जो सेफ पर देखते हैं तो यह 1,2 3,4 और यह आधा है तो नहीं इसका तो हमारा 450 होगा तो इसने इसने प्लानिंग नहीं कर रहा है तो यह तीन ऐसे वैपारी है तीन ऐसे मर्चेंट है जो क्या करेंगे गोडाउन ले लेंगे तो यहाँ पर बस यही आप इनका नेम ही लिग देना अनवर मार्टीन एं रंज आपको बहुत अच्छे समझ में आई होगा question number 7 तो सिंपल सा question था अब मिलेंगा पर नेक्स्ट वीडियो में जहां पर जो अगला exercise हमारा 9.2 उसे भी मैं आपको इसी तरीके से तो सिंपल मेथड में समझा दूँगा Thank you for watching